Bisheswari Study Centre के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम लोग फिर से प्रश्नों के कुछ संग्रह को लेकर के आए हैं जो हमारे आगामी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होंगे। चलिए हम लोग इन प्रश्नों को देखते हैं और इनकी व्याख्या भी समझते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे एक सवाल है, हाल ही में आर्मेनिया में हुए IBA junior world boxing championship में झारखंड की मनीषा मनीषा केरकेट्टा ने कौन सा पदक जीता? सबसे पहले ये बात जो है ना ध्यान रखोगे कि हम लोग जो है ना थोड़ा सा इस टूर्नामेंट के बारे में चर्चा कर लेते हैं, फिर आंसर पे जो है ना पहुंचने का काम करेंगे। ध्यान रखोगे, अभी जो है ना आप यहाँ देख रहे हो लिखा हुआ है IBA junior world boxing championship. ये ध्यान रखना है हुआ है कहाँ पर, तो आर्मेनिया में। ठीक है, ये ध्यान रखना है कहाँ पर हो रहा है ये टूर्नामेंट हुआ, तो आर्मेनिया में। आर्मेनिया में ये टूर्नामेंट का आयोजन 24 नवंबर 24 नवंबर से लेकर के जो है 4 दिसंबर तक जो है किया गया। हम्म ठीक है, आर्मेनिया में। ठीक है, और अगर हम बात करें आर्मेनिया के किस शहर में, तो याद रखोगे कि एक जगह है एरेवन, वहां पर, ठीक है, यानी आर्मेनिया के एरेवन में 24 नवंबर 2023 से लेकर के 4 दिसंबर 2023 तक एक टूर्नामेंट जो है हुआ, जिसको हम लोग IBA junior world boxing championship जो है ना कहते हैं। इसमें झारखंड की मनीषा केरकेट्टा ने जो है एक पदक जीतने का काम किया है। ध्यान रखना है, मनीषा केरकेट्टा ने इस टूर्नामेंट में रजत पदक को जो है जीता है। ध्यान रखोगे, ये अपने आप में एक बड़ी जो है उपलब्धि है। ध्यान रखना है, इसी टूर्नामेंट में अगर हम स्वर्ण पदक की बात करें तो स्वर्ण पदक जो है हमारा जो है एक देश है कजाकिस्तान, वहां के खिलाड़ी जो है जीतने का काम किए, कजाकिस्तान। ठीक है, ध्यान रखना है, कजाकिस्तान के खिलाड़ी को स्वर्ण पदक मिला, जबकि हमारे झारखंड के मनीषा केरकेट्टा को जो है रजत पदक मिला। ठीक है, ज्यादा कुछ यहाँ पर सोचने और समझने का नहीं है। अब जो है ना इतने ही फैक्ट्स आपके समक्ष हैं इस टूर्नामेंट से संबंधित। आप यहाँ पर जो है ना इन फैक्ट्स को समझने के बाद आंसर कर सकते हैं और वो आंसर होगा रजत पदक। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे की क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, ये हमारा दूसरा क्वेश्चन आपके समक्ष रहा। ठीक है, यहाँ पर हम लोग जो है ना चीजों को देखते हैं।
एक यहाँ पर सवाल ये है, सौ स्मार्ट शहरों में हो रहे विकास कार्यों के मूल्यांकन के आधार पर होने वाली लाइव रैंकिंग 2022-23 में झारखंड की राजधानी रांची को पूरे देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? हुँ? बड़ा जो है ना ढंग से जो है ना चीजों को आप समझिएगा कि भाई भारत में सौ स्मार्ट शहर को जो है विकसित किए जा रहे हैं, उनमें हमारा एक स्मार्ट शहर के तौर पर रांची को भी जो है ना बनाया जाना है। आपको बताते चले कि रांची में जो धुरवा का क्षेत्र है, जहां पर आपको बता दें प्रोजेक्ट भवन भवन का इलाका है, जहां पर हमारा जो है ना जेएसए ये स्टेडियम है, या जहां पर हमारा जो है अभी क्या कहते हैं नया विधानसभा गया है, हमारा हाई कोर्ट गया है, उस वाले क्षेत्र में स्मार्ट सिटी विकसित की जा रही है रांची में। तो ये बात आप ध्यान रखोगे कि रांची में धुरवा का जो क्षेत्र है वो स्मार्ट सिटी के लिए जो है तैयार किया गया है और इन क्षेत्रों में जो लगातार कार्य हो रहे हैं उसके मूल्यांकन को हमेशा ना एक रैंकिंग प्रदान की जाती है। और ये रैंकिंग जब प्रदान की गई तो ध्यान रखोगे 22-23 के मूल्यांकन कार्य के आधार पर जो रैंकिंग का कहानी तय किया गया था कि भैया 350 अंकों का एक बेस पॉइंट रखा गया था कि भैया एक शहर में जो विकास का काम हो रहा है अगर हम उसके हर एक पहलू को ध्यान रखें तो उसको एक पॉइंट दिया जाएगा और वो आउट ऑफ 350 में होगा। तो ध्यान रखना है कि रांची को 350 अंक में से 324.48 अंक प्राप्त हुए हैं। ये ध्यान रखना है, 350 में से कितने अंक प्राप्त हुए हैं? तीन सौ चौबीस दशमलव चार आठ अंक प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और इस तरीके से ये ध्यान रखोगे, अगर हम रैंकिंग की बात करें तो इतने अंकों के साथ हमारा रांची जो है वो दूसरे स्थान पर रहा, ठीक है। ध्यान रखना है, पहले स्थान पर एक जगह जो है वो रहा, वो था गुजरात का सूरत, ये ध्यान रखोगे। और गुजरात के सूरत को ध्यान रखना है 350 में 335.79 अंक प्राप्त हुए हैं और इतने अंकों के साथ जो है सूरत जो है पहले स्थान पर है, रांची जो है 324.48 अंक के साथ दूसरे स्थान पर है। ध्यान रखें, इस आधार पर हम कहें तो भाई हमारा इस क्वेश्चन का आंसर जो है क्या हो जाता है, दूसरा, ठीक है। चलिए हम लोग जो है ना अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, ठीक है।
ये जो है ना आपके समक्ष रहा हमारा तीसरा प्रश्न, ठीक है। ध्यान रखोगे सभी लोग, ठीक। यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है झारखंड के प्रसिद्ध मानव शास्त्री डॉक्टर एस सी रॉय द्वारा लिखित पुस्तक the Mundas and their country का हिंदी में अनुवाद निम्न में से किनके द्वारा किया गया? आपको बता दें, एस सी रॉय साहब झारखंड के जाने माने मानव शास्त्री रहे हैं और उनकी ये पुस्तक जो है वो मुंडा जनजाति के संदर्भ में बाइबल मानी जाती है। ये ध्यान रखोगे, मुंडा जनजाति का सबसे ऑथेंटिक पुस्तक जो है ना, इसको माना जाता है। मुंडाओं की ओरिजिन, मुंडाओं के कल्चर, मुंडाओं की संस्कृति से संबंधित विभिन्न चीजों का जो है चर्चा इस पुस्तक में किया गया है। झारखंड सरकार, भारत सरकार और यहाँ तक कि जब अंग्रेजी सरकार यहाँ पर थी वो भी इस पुस्तक को जो है ना एक मानक पुस्तक मानती थी। आपको बताते चले कि ये जो पुस्तक है the Mundas and their countries, S C Roy के द्वारा जो है ये 1912 के समय जो है लिखी गई थी। 1912 ईस्वी में ये पुस्तक जो है लिखी गई थी और ये बड़ा ही जो है एक ऑथेंटिक पुस्तक है। ध्यान रखेंगे, आज के समय में एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है डॉक्टर राज रतन, राज रतन सहाय। ये व्यक्ति अमेरिका के एक यूनिवर्सिटी इलिनॉय, ध्यान रखना है, अमेरिका के एक यूनिवर्सिटी इलिनॉय में पढ़ते हैं, यानी इलिनॉय विश्वविद्यालय के जो है ना ये जो है ना व्यक्ति हैं, ठीक है। ये व्यक्ति इस पुस्तक से इतना ज्यादा प्रभावित हुए कि इन्होंने जो है इस पुस्तक का यानी the Mundas and their country का हिंदी में अनुवाद कर डाला, ठीक है। और ध्यान रखना है, हिंदी में अनुवादित इस पुस्तक का नाम रखा गया आदिम मुंडा, आदिम मुंडा और उनका प्रदेश, और उनका प्रदेश, ठीक है। फिर से थोड़ी सी जो है ना चीजों को आप समझ लें। एक एस सी रॉय की इस पुस्तक को जो है रा, डॉक्टर राजरतन सहाय ने आदिम मुंडा और उनका प्रदेश नाम से जो है हिंदी में अनुवादित किया है। डॉक्टर राजरतन सहाय यूएसए के इलिनॉय विश्वविद्यालय के विद्यार्थी हैं और वहां पढ़ने का काम करते हैं और इन्होंने जो है ना इस नाम से इस पुस्तक का हिंदी में अनुवाद करा है। और इस आधार पर अगर हम इस क्वेश्चन का आंसर करें तो ये आंसर होगा डॉक्टर राजरतन सहाय, ठीक है।
ध्यान रखेंगे एस सी रॉय का नाम जो है ना बड़े ही अदब से लिया जाता है। इतना प्रमाणिक जो है ना तथ्य उसमें प्रकाशित किए गए हैं कि उसे जो है झारखंड सरकार, भारत सरकार कोई भी नकार नहीं सकती है। आज भी झारखंडियों के लिए ये एक महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो है हमारा जो क्वेश्चन है वो है ये आपके समक्ष जो है, हम्म, ठीक है, आप लोगों को पता होगा इस क्वेश्चन के बारे में। थोड़ा पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। क्या है? बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान रांची में 9 अगस्त 2023 को किसकी अध्यक्षता में झारखंड आदिवासी महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया? हम्म, ये ध्यान रखोगे। 9 अगस्त का जो समय है वो कुछ लोग उसको कहते हैं आदिवासी दिवस भी कहते हैं। ध्यान रखोगे, आदिवासी दिवस के दिन ये जो है आदिवासी महोत्सव का आयोजन किया गया झारखंड के रांची में। और रांची में आप जो है ना एक जगह जो है ना देखते हैं जिसको हम लोग जो है ना जेल मोड़ कहते हैं, ये जेपीएससी ऑफिस के आसपास का जो है ना इलाका है। यहाँ पर जो है ये उद्यान विकसित किया गया है, बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान। ध्यान रखना है, इसी स्मृति उद्यान में जो है आदिवासी महोत्सव का आयोजन किया गया। आपको बताते चले कि इस आदिवासी महोत्सव का जो उद्घाटन है वो हमारे माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी के द्वारा किया गया। हम्म, ये बात जो है ध्यान रखोगे। ये ध्यान रखना है, आदिवासी महोत्सव के जो है मुख्य अतिथि भी थे। साथ ही साथ आपको बता दें कि इस महोत्सव के जो है उद्घाटन के समय हेमंत सोरेन जी के साथ में उनके पिता शिबू सोरेन जी भी जो है मौजूद थे और जो वर्तमान में राज्यसभा से सांसद भी हैं। ठीक है, तो अब जो है अगर हम लोग बात करें इस क्वेश्चन के आंसर के ऊपर कि किसकी अध्यक्षता में इस आदिवासी महोत्सव का आयोजन किया गया, तो इसका सही आंसर होगा हेमंत सोरेन, हमारे जो मुख्यमंत्री हैं वो। ठीक है, ये ध्यान रखोगे। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। यहां आप देखोगे एक क्वेश्चन जो है ना पूछा गया आपके समक्ष, ठीक है, कि हाल ही में हरिहर नारायण प्रभाकर का निधन हो गया, वे किस विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक थे? बाबू ज्यादा जो है ना इन सारी चीजों के बारे में जानना नहीं है, नॉर्मली बस ये याद रख लेना है। ऐसे क्वेश्चन जो है ना आपको ज्यादा परेशान करते नहीं है। और वैसे इन व्यक्तित्वों को जब हम पढ़ते हैं तो ज़्यादा वैसा चीज़ जो है ना आपसे पूछा नहीं जाता है। सिंपल सा बात है, अगर इनका कार्य बहुत महत्वपूर्ण है तो कार्य क्षेत्र पूछा जाता है। अगर ये व्यक्तित्व बहुत ज़्यादा जो है ना अपने जीवन में संघर्ष किए और उस संघर्ष के दौर में कुछ अखबारों को, कुछ संस्थाओं को स्थापित किए तो उनके बारे में जो है ना बहुत सारी चीज़ें पूछी जाती है। लेकिन ये जो हरिहर नारायण प्रभाकर हैं, ये नॉर्मल एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने बड़े सादगी से जीवन को आगे बढ़ाया और बड़े ही जो है ना शांत स्वभाव के साथ अपने विधायकी पद को आगे बढ़ाया। ठीक है? तो ये ध्यान रखना है, ज़्यादा इनसे हमको जो है ना कुछ समझना नहीं है, ज़्यादा इनके बारे में कुछ जानना नहीं है। बस ये आप सिंपल सा बात जान लो कि ये व्यक्ति, ध्यान रखना है, एक जगह है जिसका नाम है धनवार। ये नॉर्मली ये ध्यान रखोगे सभी लोग, ये गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है बाबू, ठीक है। तो ये धनवार के क्षेत्र से जो है ये विधायकी का जो है सीट जीते हुए थे, या फिर ये जो है ना धनवार सीट से जो है ना विधायक रह चुके हैं। ये ध्यान रखोगे तीन बार, एक 1977, 1985 और जो है ना 1995 में जो है विधायक बने। यहाँ एक बात और ध्यान रखोगे भाई, 77 यानी 1977, 1985, उन्नीस सौ पंचानवे, ये तीन बार विधायक रहे, लेकिन तीनों बार ये अलग-अलग पार्टी से विधायक रहे हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, तो अभी क्वेश्चन हमारा क्या था भाई कि हरिहर नारायण प्रभाकर का निधन हो गया, वे किस विधानसभा क्षेत्र से विधायक थे, ठीक है, या पूर्व विधायक थे, तो आपको ध्यान रखना है धनवार। धनवार कहां पर? तो गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है, अगला जो प्रश्न है वो हमारे समक्ष ये है। ठीक है, हाँ, अभी जो है आप देख रहे होगे हाल में बड़े ही चर्चा में है ये क्रिकेटर। अगर आप अखबार का जो है अध्ययन करते होगे, अखबार पढ़ते होगे, न्यूज़ देखते होगे, तो थोड़ा जो है ना कुछ कंट्रोवर्सी चल रहा है, कुछ विवाद चल रहा है इस क्रिकेटर के साथ। खैर, हमें जो है ध्यान रखना है, कंट्रोवर्सी के ऊपर बात नहीं करनी है, हमें बात करनी है इस क्वेश्चन के ऊपर। ये क्वेश्चन क्या है? झारखंड के क्रिकेटर ईशान किशन ने अपना टेस्ट डेब्यू किस देश के विरुद्ध किया था? सबसे पहले हम आपको बता दें कि ईशान किशन जो है ये बाएं हाथ के एक बल्लेबाज हैं। हम्म, ये ध्यान रखना है, ये बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं।
इस बात को आप ध्यान रखोगे। दूसरी बात हम आपको बता दें कि ईशान किशन जो है वो मूलतः बिहार के रहने वाले हैं, ठीक है। इनका जो है अगर पैतृक जो है निवास की बात करोगे तो मूलतः बिहार के हैं, लेकिन ये जो है क्रिकेट जो है वो झारखंड की तरफ से खेलते थे, ठीक है, ध्यान रखना है, झारखंड की तरफ से ये क्या करते थे, क्रिकेट खेलने का काम करते थे, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में आपके समक्ष जो है ना एक नया जो चीज उभर करके आता है वो ये कि भैया महेंद्र सिंह धोनी एक जो है ना पहले क्रिकेटर थे झारखंड से खेलने वाले, जो विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर इंडिया में शामिल हुए थे, इंडियन टीम में शामिल हुए थे। और महेंद्र सिंह धोनी के नाम अनेकों कृतिमान हैं, जिसमें 2007 का जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जो है आ, कप आप देखे हो, ठीक है, कि उन्होंने जो है ना इस खिताब को अपने नाम करा। इसके अलावा 2011 में भी जो 50 ओवर का जो वर्ल्ड कप जो है टूर्नामेंट था, वो खिताब भी जो है ना इनकी अगुवाई में ही भारतीय टीम जीती थी और वो छक्का सबको याद होगा जो फाइनल मैच में महेंद्र सिंह धोनी ने जड़ा था। खैर, यहां पर जो है ना लौटते हैं और ध्यान रखते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी के बाद ईशान किशन जो है दूसरे क्रिकेटर हैं झारखंड से खेलने वाले जो विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर भारतीय क्रिकेट टीम में शामिल हुए। हम्म, तो हम लोगों ने ये कुछ बातें करी इनके कुछ जो है ना निजी जो है चीजों के बारे में कि भैया ये जो है ना बाएं हाथ के हैं, कहाँ से हैं, क्रिकेट कहाँ से खेलते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान रखना है, क्रिकेट में तीन फॉर्मेट होता है। एक फॉर्मेट होता है टेस्ट, एक फॉर्मेट हो, फॉर्मेट होता है वनडे, ठीक है, और एक फॉर्मेट हो, फॉर्मेट होता है टी ट्वेंटी। ये ध्यान रखोगे। अब ये तीनों फॉर्मेट में डेब्यू की कहानी आप समझ लेना तो आपको जो है ना बड़ा आसान होगा समझना, ठीक है। सबसे पहले ध्यान रखोगे टेस्ट में अगर हम लोग डेब्यू की बात करें तो 13 जुलाई 2023 को, ठीक है, ये ध्यान रखना है, 13 जुलाई 2023 को वेस्टइंडीज के खिलाफ, ठीक है, किसके खिलाफ में, तो हम लोग जो है ना बात कर रहे हैं वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज के खिलाफ में ध्यान रखना है ईशान किशन ने अपने टेस्ट का डेब्यू किया, ठीक है। अगर हम दूसरे तरफ चले तो आपको बता दें कि भाई ये जो है आपके जो ईशान किशन साहब हैं, इन्होंने वनडे में डेब्यू किया था श्रीलंका के खिलाफ में, ठीक है, ये ध्यान रखोगे। श्रीलंका के खिलाफ में जो ये डेब्यू इन्होंने करा था वो भी जो है जुलाई 2021 में था।
ठीक है, ये ध्यान रखोगे। जुलाई 2021 में श्रीलंका के खिलाफ वनडे में डेब्यू 13 जुलाई 2023 को वेस्टइंडीज के खिलाफ टेस्ट में डेब्यू, और जो है ध्यान रखोगे टी ट्वेंटी की अगर हम लोग बात करें तो 14 मार्च 14 मार्च 2021 को ये इंग्लैंड के खिलाफ जो है डेब्यू मैच जो है खेले थे। ठीक है, यानी टेस्ट में डेब्यू मैच वेस्टइंडीज के खिलाफ, वनडे में श्रीलंका के खिलाफ और टी ट्वेंटी में ये इंग्लैंड के खिलाफ डेब्यू मैच खेले हैं। और अगर हम इन कंटेंट को ध्यान में रखें तो इस क्वेश्चन का आंसर हमको मिल जाता है। और हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या है, ये ध्यान रखना है। हम लोग टेस्ट डेब्यू की बात कर रहे हैं कि किस देश के विरुद्ध था। आंसर क्या हो जाएगा, ध्यान रखना है वेस्ट इंडीज। ठीक है, ध्यान रखना, ये जो है अभी हालिया समय में थोड़े कंट्रोवर्शियल रहे हैं तो इनसे संबंधित सवाल पूछे जा सकते हैं। वैसे हम आपको बता दें कि ईशान किशन एक ऐसे बल्लेबाज के तौर पे भी जाने जाते हैं जिन्होंने वनडे मैचों में दोहरा शतक लगाया है। हम्म? सचिन, सहवाग, रोहित शर्मा, शुभमन गिल की कतार में इनका भी नाम जो है शामिल है। ध्यान रखना है, ये बड़े ही कम जो है मैचों में जो है आकर के खेले और बड़े कम मैचों में ही इन्होंने दोहरे शतक का जो है ना सफर तय कर लिया। ठीक है, बड़ा ही जो है ना होनहार प्लेयर हैं। चलिए आशा करते हैं इनसे कि ये भारत को रिप्रेजेंट करेंगे और भारत को जो है अलग-अलग खिताब दिलवाने का जो है काम करेंगे। खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग और अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। चलो ये देखो, अब आपके समक्ष जो है ना अगला क्वेश्चन है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर पायलट ट्रेनिंग सेंटर खोलने का फैसला किया गया है? सबसे पहला बात आप लोग जो है ना ये ध्यान रखना है, ये पायलट मतलब जो है ये मत सोच लेना, कभी कभार आप देखते होंगे कि ट्रक ड्राइवर भी जो है ना अपने जो है ना जिधर से वो गाड़ी चलाते हैं उसके बगल में पायलट लिख देते हैं, लेकिन ये वो वाला पायलट नहीं है। ये ध्यान रखना है, नगर विमानन विभाग, विमानन विभाग एक, अब नगर विमानन विभाग मतलब ध्यान रखना है जो हवाई जहाज का नाम आप जानते हो, हवाई जहाज जो आप देखते हो, एयर इंडिया का नाम सुनते हो या कुछ भी उस तरीके का चीज, मतलब वायुयान की अगर हम लोग बात करें, ये उसके पायलट ट्रेनिंग सेंटर की बात यहाँ पर की जा रही है। और ध्यान रखना है कि भारत का जो नगर विमान विमानन विभाग है, उन्होंने जो है ये पायलट ट्रेनिंग सेंटर को खोलने का फैसला किया है झारखंड के तीन स्थानों में। ठीक है, ये ध्यान रखोगे कहाँ कहाँ पर ये ट्रेनिंग सेंटर खोलने का प्रयास किया गया है। तो पहला ध्यान रखोगे रांची, ठीक है, दूसरा जो है ना ध्यान रखोगे दुमका, और तीसरा जो है ध्यान रखोगे जमशेदपुर। ठीक है, ये ध्यान रखना है। रांची, दुमका और जमशेदपुर में नगर विमानन विभाग भारत सरकार के द्वारा पायलट ट्रेनिंग सेंटर झारखंड में खोले जाने की योजना थी और इसी के तहत यहाँ पर व्यवस्थाएँ स्थापित की जा रही हैं। ठीक है, तो ध्यान रखोगे ये कंटेंट हमारे समक्ष हो गया। अगर अब हम क्वेश्चन की बात करें कि ये जो निम्नलिखित स्थान है इनमें से कहाँ पर ये खोलने का जो है प्रयास किया गया। आप देखो जामताड़ा की बात, तो यहाँ पर जामताड़ा नहीं है, मतलब ये आंसर नहीं होगा। यहाँ पर दूसरा जो है देखो रांची, दुमका और जमशेदपुर, तो हम देख रहे हैं कि साहेबगंज भी नहीं होगा। यहाँ देवघर का नाम है तो ये देवघर भी नहीं होगा। अब देखो बीच में हमें यहाँ पे दिखाई पड़ता है कि दुमका में खोले जाने की योजना है, इसका मतलब आंसर क्या होगा, दुमका। ठीक है, ये जो है आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है कि तीन जगहों पर पायलट ट्रेनिंग सेंटर जो है ना खोले जाने की योजना है और इस पर काम भी चल रहा है, रांची, दुमका और जमशेदपुर। ठीक है, चलिए हम लोग जो है ना अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। चलो अब यहां पर देखो आपके समक्ष एक क्वेश्चन है, ठीक, ये क्वेश्चन को जो है समझना आप लोग। ठीक है, क्वेश्चन क्या है भाई, मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत कितने वर्ष के सामान्य श्रेणी के युवक युवतियों को कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। सबसे पहले हम आपको बता दें कि भाई झारखंड सरकार की एक संस्था है, झारखंड सरकार की एक संस्था है जिसको हम लोग झारखंड झारखंड कौशल विकास, झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी के नाम से जानते हैं, मिशन सोसाइटी के नाम से जानते हैं। ठीक है, ध्यान रखना है, इसी संस्था को झारखंड सरकार ने जो है एक काम सौंपा है कि भैया आपको जो है झारखंड के युवक और युवतियों को जो है ना स्किल डेवलपमेंट के लिए ट्रेनिंग देना है, और उसके लिए इन्होंने एक योजना स्टार्ट करा है जिसको हम लोग कहते हैं मुख्यमंत्री सारथी योजना। ठीक है, ये ध्यान रखोगे, क्या नाम दिया गया है, मुख्यमंत्री, ठीक है, ये ध्यान रखोगे, नाम दिया गया है मुख्यमंत्री सारथी योजना।
हम्म ये ध्यान रखोगे। ये जो मुख्यमंत्री सारथी योजना है, इसको जो है संचालित करने का जिम्मा किसके पास है? तो झारखंड सरकार के इस संस्था के पास, जिसका नाम है झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी। ठीक है, ध्यान रखोगे, ये झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी को शॉर्टकट में हम लोग जो है ना कहते हैं J S D M S. ठीक है, यानी J S D M S के पास मुख्यमंत्री सारथी योजना के संचालन का अधिकार है। ठीक है, ये बात जो है आप ध्यान रखोगे। अब इसके माध्यम से ध्यान रखना है, मुख्यमंत्री सारथी योजना के माध्यम से झारखंड के बच्चों के कौशल विकास का काम करना है। ठीक है, स्किल डेवलपमेंट का काम करना है। और इसी स्किल डेवलपमेंट के लिए ध्यान रखोगे कि केंद्र स्थापित किए जाने हैं और उस केंद्र का नाम होगा बिरसा केंद्र। ठीक है, अब ये ध्यान रखोगे, ऐसे अगर बिरसा रहेगा तो आप लोग सोचोगे ये बिरसा मुंडा के नाम से प्रेरित है। ठीक है, लेकिन इसके मायने थोड़े से दूसरे हैं बाबू, इसको समझना आप कि इस बिरसा का नाम क्या है। इस बिरसा का नाम है block level, block level institute for institute for rural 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 skill exhibition exhibition. ठीक है, ध्यान रखोगे, यहां पर है बी, यहां पर है आई, यहां पर है आर, यहां पर है एस और यहां पर है ए, और ये बन गया बिरसा। ठीक है, block level institute for rural skill exhibition, ये जो है ना बिरसा केंद्र कहलाएगा बाबू। ठीक है, यानी हर एक ब्लॉक में इस प्रकार का एक केंद्र खोला जाना है और उस केंद्र के माध्यम से कौशल विकास की कहानी को आगे बढ़ानी है। हर एक झारखंड के लोगों को जो एक निश्चित उम्र में है, अब उम्र की बात कर लें कि निश्चित उम्र का मसला क्या है, तो ध्यान रखना है, अगर सामान्य श्रेणी का कोई व्यक्ति है तो ध्यान रखना है सामान्य श्रेणी के व्यक्ति की उम्र 18 से जो है 18 से 35, ये ध्यान रखना है, थोड़ी गलती हो गई यहां पर, ये 18 से 35 है, ये ध्यान रखोगे।
ठीक है, सामान्य श्रेणी के व्यक्ति को जो है जिनका उम्र 18, मिनिमम उम्र 18 और मैक्सिमम उम्र जो है ना कितना है 35 है, उनको जो है इस योजना के तहत लाभ दिया जाएगा, यानी कि प्रशिक्षण दिया जाएगा। जबकि अगर हम बात करें आरक्षित श्रेणी के लोगों के बारे में तो ये बात जो है ध्यान रखोगे, ये उम्र 18 से 50 निर्धारित किया गया है। हम्म, फिर से एक छोटे से जो है ना आ, समय को लेते हुए हम लोग जो है चर्चा कर लेते हैं। झारखंड सरकार की एक संस्था है झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी, इनके द्वारा जो है मुख्यमंत्री सारथी योजना का संचालन किया जाना है। ध्यान रखना है इस योजना के तहत हर एक ब्लॉक में एक कौशल विकास के लिए एक बिरसा केंद्र स्थापित किया जाना है। जो बिरसा जो शब्द है उसका जो है ना फुल फॉर्म है block level institute for rural skill acquisition. ये ध्यान रखना है कि भैया अब जब हम लोग इस योजना के तहत बात करते हैं कि कितने उम्र के लोगों को ट्रेनिंग दिया जाएगा, तो सामान्य श्रेणी के 18 से 35 वर्ष के लोगों को ट्रेनिंग दिया जाएगा, जबकि आरक्षित वर्ग के 18 से 50 उम्र के लोगों को इसके तहत जो है ना प्रशिक्षण देने का काम किया जाएगा। ठीक है, आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ। अच्छा हाँ, एक सेकंड रुक जाएंगे आप, यहाँ पर हमने आंसर तो करा ही नहीं, अभी हम लोग आंसर कर लेते हैं कि हम लोग जो है ना बात कर रहे हैं कि सामान्य श्रेणी के युवक युवतियों को कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा, तो कितने वर्ष के जो है वो कंडीशन को जो है ध्यान रखेंगे, तो याद रखना है 18 से 35 वर्ष के सामान्य श्रेणी के लोगों को जो है ना प्रशिक्षण दिया जाएगा। हम लोगों ने कंटेंट में ये देखा। ठीक है, चलो अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। हम्म, अगला प्रश्न है, ये ध्यान रखोगे आप लोग। हम्म, अगला प्रश्न है, झारखंड के नेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहां किया गया? ध्यान रखना है, हाल ही में झारखंड नेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। ये ज्यादा कुछ नहीं आपको समझना है, बस ये जानना है कि अभी जो है ना हाल में 1 नवंबर से लेकर के 7 नवंबर तक जो है झारखंड का एक शहर है जिसका नाम है जमशेदपुर। ध्यान रखना है जमशेदपुर, जिसको हम लोग जो है टाटा के नाम से भी जानते हैं। इस जमशेदपुर में इस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया। यहाँ ध्यान रखना है देश विदेश से यहाँ पर 200 फिल्में आई थी, लेकिन जो है ना ध्यान रखना है 60 फिल्मों का ही यहाँ पर जो है प्रदर्शन हो सका, यानी कि प्रदर्शन के लिए जो है ना सिर्फ 60 फिल्मों का ही चयन किया जा सका, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं। बस ये ध्यान रखोगे, ये जो है ना 1 नवंबर से 7 नवंबर के बीच जमशेदपुर में आयोजित हुई। 200 फिल्मों ने जो है ना यहाँ पर अपने आप का जो है ना पार्टिसिपेशन के लिए जो है ना आवेदन दिया था, उसमें से 60 फिल्मों का ही चयन हुआ और इनकी ही प्रदर्शनी यहाँ पर हुई।
ठीक है, ये ध्यान रखोगे। अब अगर ऐसे जो है ना कंटेंट को जब हम देख लिए तो इस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया, इसका आंसर करना बड़ा आसान हो जाता है। और ये आंसर क्या होगा? जमशेदपुर। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं जो इस सीरीज का अंतिम प्रश्न होगा, यानी आज का दसवां प्रश्न आपके सामने जो है ना हम लोग लेकर के आए। ठीक है, ये दसवां प्रश्न क्या है भाई, इसको ध्यान रखोगे सभी लोग। यहाँ पे है कि हाल ही में मुख्यमंत्री द्वारा ऑनलाइन एजुकेशन के लिए किस मोबाइल ऐप की लॉन्चिंग की गई। ठीक है, ये ध्यान रखना है, किसके लिए? ऑनलाइन एजुकेशन के लिए। ये बात जो है ना सब लोग समझोगे। ठीक है, तो जो भी आंसर होगा ऑटोमेटिकली आप जानोगे कि वो ऑनलाइन एजुकेशन के लिए होगा। नॉर्मली हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी के द्वारा रांची में एक कार्यक्रम के दौरान ऑनलाइन एजुकेशन के लिए एक जो है ऐप को लॉन्च किया गया, जिसको कहा गया जे गुरुजी। ध्यान रखना है, क्या कहा गया? जे गुरुजी। ठीक है, जे गुरुजी। हम्म, ये ध्यान रखोगे, ये उस ऑनलाइन एजुकेशन का एक मोबाइल ऐप है, ये ध्यान रखना है। इस ऐप के माध्यम से जो है छात्र ऑनलाइन क्लासेस कर सकते हैं और इस ऐप में या इस ऐप को जब आप डाउनलोड करोगे तो उसमें जो है ना एक से लेकर के बारहवीं तक की किताबें भी ऑनलाइन मोड में उपलब्ध रहेंगी। इसके माध्यम से झारखंड सरकार का एक योजना है कि भैया किताबों को मिलने में थोड़ा ना लेट हो जाया करता है यहाँ के विद्यार्थियों को। ठीक है, हमारे स्कूली स्तर पे जो है ना किताबें थोड़ी लेट से पहुंचती हैं, तो ये जो समस्या है उसको दूर किया जा सके। जब तक जो है ना ये पुस्तकें एकदम आपके पास जो है ना फिजिकल रूप में नहीं आ जाती है, तब तक आप जो है ना उसको सॉफ्ट कॉपी के तौर पे पढ़ सकते हो। आप चाहो तो इसको जो है ना प्रिंट निकाल करके आप उसके माध्यम से भी पढ़ सकते हो। मतलब किताबों के बिना आपकी पढ़ाई जो कमजोर पड़ जाती थी उसको जो है ना रोकना इस ऐप का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य भी है। ठीक है, तो ध्यान रखोगे ये जो ऐप लाया गया है उसका नाम है जे गुरुजी। ठीक है, और ध्यान रखना इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर है जे गुरुजी। आशा करते हैं हम लोग की Bisheswari Study Centre के एजुकेशनल यूट्यूब चैनल में ये जो चीज़ें लगातार आपके समक्ष लाई जा रही हैं, आप उससे जो है ना लाभ उठा रहे होंगे। और आपको बता दें फिर से कि हमारा टेलीग्राम चैनल है Bisheswari Study Centre के ही नाम से, आप वहां जा करके इन सारे चीज़ों का जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और इसके अलावे अन्य भी चीज़ें वहां पर हैं जिसका आप लाभ ले सकते हैं।
टेलीग्राम चैनल से कोई भी चीज़ जो है लेने या जो है ना उसका इस्तेमाल करने पर किसी भी प्रकार का चार्ज नहीं है। एकदम निश्चिंत होकर के जो है ना उसका इस्तेमाल करें, पीडीएफ निकालें, अपनी पढ़ाई को दुरुस्त करें। और इसके अलावा आपको बता दें कि अब हम लोग अगले सीरीज को जब लाएंगे तब वो एक टाइम फिक्स होगा कि वो रात में आठ बजे आपके समक्ष रोजाना आएगा। ठीक है, तो आप आठ बजे अपने मोबाइल को ऑन कर सकते हैं और आठ बजे जो है आपके समक्ष आएगा प्रश्नों का संग्रह, आपके समक्ष जो है आएगा प्रतियोगी परीक्षाओं को ध्यान में रख करके वो कुछ प्रश्न जो आपके लिए लाभदायक होंगे। धन्यवाद।